नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं आज की खबरों की ओर। Chhattisgarh 2022 का बजट सत्र 9 मार्च को विधानसभा में पेश होगा। 7 मार्च से हो रही बजट सत्र की शुरुआत राज्यपाल अनुसुईया उइके के अभिभाषण के साथ होगी। 8 मार्च को अभिभाषण पर परिचर्चा और कृतज्ञता ज्ञापन के बाद बतौर वित्त मंत्री सीएम बघेल 9 मार्च को दोपहर साढ़े बारह बजे बजट पेश करेंगे।
10 मार्च से शुरू होगी बजट पर चर्चा। उल्लेखनीय है कि बजट सत्र के काफी हंगामेदार होने की संभावना है। राज्य की प्रमुख विपक्षी पार्टी भाजपा भी पिछले सप्ताह भर से बजट सत्र में सरकार को घेरने की रणनीति बनाने में जुटी है। छत्तीसगढ़ विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने शुरू होने वाले बजट सत्र को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली है, जिसमें पूर्व विधायक गुरुमुख सिंह होरा, आरडीए अध्यक्ष सुभाष धुप्पड़ व विस प्रमुख सचिव चंद्रशेखर गंगराड़े मौजूद रहे। इस दौरान डॉक्टर महंत ने वर्ष 2022 की दैनंदिनी का विमोचन किया। चरणदास महंत ने जानकारी देते हुए कहा कि पहली बार विधानसभा में प्रश्न ऑनलाइन मांगा गया है। कुल सोलह प्रश्न में से चौदह सौ निन्यानवे प्रश्न ऑनलाइन है। ऑनलाइन प्रश्न मांगने से करीब चार लाख पचास हजार रुपये की बचत हुई है। उन्होंने जानकारी दी कि बजट सत्र 7 मार्च को राज्यपाल अनुसुईया उइके के अभिभाषण से शुरू होगा। 8 मार्च को अभिभाषण पर कृतज्ञता ज्ञापन के बाद बतौर वित्त मंत्री सीएम भूपेश बघेल 9 मार्च को दोपहर साढ़े बारह बजे बजट प्रस्तुत करेंगे और फिर 10 मार्च से बजट पर चर्चा शुरू होगी।
है, जिसमें से तारांकित प्रश्न कुल आठ सौ चौवन है और अतारांकित प्रश्नों की संख्या भी लगभग 828 है। इस तरह तारांकित और अतारांकित दोनों प्रश्न इस बार पता नहीं कैसे बराबर आ रहे हैं। इसी प्रकार ध्यानाकर्षण की 114 सूचनाएँ, स्थगन प्रस्ताव की 10 सूचनाएँ, नियम 139 के अधीन अविलंबनीय लोक महत्व के विषय पर चर्चा के लिए चार सूचनाएँ, अशासकीय संकल्प की सात सूचनाएँ, शून्यकाल की 16 सूचनाएँ और याचिका 45 प्राप्त हो चुकी हैं।